नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसे कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज के इस वीडियो में मैं आपको आज 1 दिसंबर 2023 की हिमाचल प्रदेश की आज की सभी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, शुरू करते हैं आज की सभी ताज़ा खबरें। तो देख सकते हैं आज की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू बोले, विधायकों को नगर निगम में मत देने का बिल भाजपा ही लाई। मुख्यमंत्री ने कहा कि कांग्रेस का एक साल का कार्यकाल पूरा हो रहा है, इसमें कार्यक्रम का आयोजन होगा जिसमें कांग्रेस के राष्ट्रीय नेता राहुल गांधी और प्रियंका गांधी को न्योता दिया गया है। मूल्यांकन परीक्षाओं के बाद इकतीस दिसंबर और मार्च तक खुले रहेंगे सभी सरकारी स्कूल। हिमाचल प्रदेश में अब मूल्यांकन परीक्षाओं के बाद 31 दिसंबर और 31 मार्च तक खुले रहेंगे स्कूल। प्रदेश के सरकारी स्कूलों के साढ़े आठ लाख विद्यार्थियों के लिए पढ़ाई का निरंतर माहौल बनाए रखने के लिए शिक्षा विभाग ने बड़ा फैसला लिया है। शीतकालीन स्कूलों में इकतीस दिसंबर और ग्रीष्मकालीन स्कूलों में इकतीस मार्च तक पाठ्यचारा पाठ्यचर्चा और सह पाठ्यक्रम गतिविधियाँ होंगी। आईजीएमसी में कोरोना पॉजिटिव महिला की मौत, मरीजों को एहतियात बरतने के निर्देश। आईजीएमसी में बतालीस दिन बाद कोरोना पॉजिटिव मरीज की मौत हुई है। महिला मरीज 60 साल की थी। महिला को 22 नवंबर को अस्पताल में दाखिल किया गया था। एचपी कैबिनेट मीटिंग, राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में होंगे कई अहम फैसले, विधेयक के ड्राफ्ट पर भी चर्चा संभव। हिमाचल प्रदेश मंत्रिमंडल की बैठक शुक्रवार को 12 बजे के बाद होगी। इसमें कई अहम फैसले होंगे। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू की अध्यक्षता में होने जा रही बैठक में स्वास्थ्य, उद्योग, श्रम, रोजगार, पर्यटन, परिवहन आदि से जुड़े एजेंडे एजेंडे जो है जाएंगे। कुल्लू न्यूज़, मनाली पहुंची बॉलीवुड स्टार कंगना रनौत, कुछ दिन अपने घर में रुकेंगी। कंगना कुछ दिन मनाली में रहकर अपने प्रोडक्शन हाउस मणिकर मणिकर्णिका फिल्म्स के बैनर तले बन रही तनु वेड्स मनु थ्री फिल्म की पोस्ट प्रोडक्शन को लेकर एकांत में कुछ निर्णय लेंगी। क्यूएफएक्स केस, मंडी पुलिस की बड़ी कार्रवाई, आरोपियों के पांच वाहन किए गए जब्त। मंडी पुलिस ने आरोपी केवल कृष्ण निवासी टकारला तहसील अंब जिला ऊना की फॉर्च्यूनर गाड़ी और रॉयल इनफील्ड को कब्जे में लिया है, जबकि चमन लाल निवासी डाकघर दुल जोगिंदर नगर की ग्रैंड विटारा गाड़ी को सीज किया गया है। हिमाचल हाटी मामले में हाईकोर्ट ने केंद्र और राज्य सरकार को जारी किए नोटिस। गुरुवार को मुख्य न्यायाधीश की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने मामले की प्रारंभिक सुनवाई करते हुए केंद्र और राज्य सरकार सहित राष्ट्रीय जनजातीय आयोग के अलावा रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया को नोटिस जारी किए हैं। कांगड़ा न्यूज़, पालमपुर के बगौड़ा में गोलीकांड, दो घायल, महिला समेत चार गिरफ्तार।
मामले में पुलिस ने महिला समेत चार लोगों को गिरफ़्तार कर लिया है। एक आरोपी अभी फरार है। बुधवार देर रात हुए गोलीकांड से लोगों में दहशत फैल गई। पुलिस जाँच में जुट गई है। ऊना न्यूज़, अनुराग ठाकुर बोले, भारत को दो तक आत्मनिर्भर राष्ट्र बनाने का लक्ष्य कांग्रेस की गारंटी फर्जी। ऊना विधानसभा क्षेत्र के लिए वाहन रवाना करने के अवसर पर अनुराग सिंह ठाकुर ने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में केंद्र सरकार ने वर्ष दो तक भारत को एक विकसित एवं आत्मनिर्भर राष्ट्र बनाने का लक्ष्य रखा है। अंतर महाविद्यालय महिला बॉक्सिंग प्रतियोगिता आर के एम वी शिमला का दबदबा, प्रियंका सर्वश्रेष्ठ बॉक्सर। प्रतियोगिता में राजकीय कन्या महाविद्यालय ने सर्वाधिक चार स्वर्ण, तीन रजत और चार कांस्य पदक जीतकर ओवरऑल चैंपियन बना। रामपुर कॉलेज दूसरे और एमएलएसएम सुंदरनगर तीसरे स्थान पर रहा। उत्तरकाशी टनल कोलैप्स, विशाल बोले, कहीं और नौकरी नहीं मिली तो फिर खतरों के बीच करना पड़ेगा काम। पड़ोसी राज्य उत्तराखंड के उत्तरकाशी में निर्माणाधीन टनल में सतारह दिन तक फंसे रहने के बाद सुरक्षित बाहर निकले 20 वर्षीय विशाल को एम्स ऋषिकेश से छुट्टी मिल गई है। यहाँ उपचार के दौरान सभी टेस्ट सामान्य आए। शुक्रवार शाम तक विशाल बालाघाटी के बंगोट गाँव स्थित अपने घर पहुँच सकता है। घर में माँ उर्मिला और दादी गर्वधनु विशाल का बेसब्री से इंतज़ार कर रही हैं। धर्मशाला हिमाचल केंद्रीय विश्वविद्यालय में इसरो ने स्थापित किया एटमॉस्फेरिक लाइटनिंग डिटेक्शन सिस्टम। केंद्रीय विश्वविद्यालय के धौलाधार परिसर एक में गुरुवार को इसरो हैदराबाद और हिमाचल प्रदेश केंद्रीय विश्वविद्यालय के संयुक्त तत्वाधान में वायुमंडलीय तड़ित संसूचन प्रणाली का उद्घाटन कुलपति प्रोफेसर एसपी बंसल ने किया। बैंकर्स कमेटी मीटिंग, बैंकों की जमा राशि में 7025 करोड़ रुपए की बढ़ोतरी, बैठक जारी किए आंकड़े। शिमला न्यूज़, राज्यपाल ने किया विकसित भारत संकल्प यात्रा के वाहनों को हरी झंडी दिखाकर रवाना। राज्यपाल ने कहा कि यात्रा के पहले चरण में जनजातीय जिलों लाहौल स्पीति और किन्नौर तथा चंबा जिलों के पांगी को लाया गया है। Himachal news, Himachal high court की रोक के बाद बीआरसीसी की भर्ती परीक्षा रद्द। प्रदेश हाईकोर्ट की रोक के बाद शिक्षा विभाग ने बीआरसीसी के दो सौ बासी पदों को भरने के लिए तीन दिसंबर को होने वाली भर्ती परीक्षा रद्द कर दी है। एचपीयू शिमला मेरिट आधार पर हुआ बीएड सीटों का आवंटन, चार सौ तिरानवे सीटों के लिए पहुँचे 1100 से ज़्यादा अभ्यर्थी। एम्स बिलासपुर, एम्स में नहीं हो नहीं रहेगी डॉक्टरों की कमी, सीनियर रेजिडेंट के भरेंगे पचपन पद, जाने आवेदन की तिथि। एम्स बिलासपुर में सीनियर रेजिडेंट के पचपन पदों पर भर्ती की जा रही है। एम्स प्रबंधन की ओर से इसके लिए अधिसूचना जारी कर दी है। इन पदों के लिए इच्छुक उम्मीदवार 8 दिसंबर तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसमें चार पद दिव्यांगों के लिए आरक्षित है। इनके लिए एम्स में 12 दिसंबर को साक्षात्कार होंगे। उम्मीदवार एम्स बिलासपुर की आधिकारिक वेबसाइट पर अधिक जानकारी ले सकते हैं।
लोकसभा चुनाव से पहले मिलेंगे दो नए मंत्री, गोमा धर्माणी की जगह पक्की, इन दोनों पर संशय। मंत्रिमंडल विस्तार की संभावनाओं के बीच राजनीतिक गलियारों में चर्चा अब उन विधायकों की है जो बीते एक साल से मंत्री का ओहदा पाने को कतार में है। राज्य में मंत्रिमंडल विस्तार की पटकथा लोकसभा चुनाव के आधार पर तैयार हो रही है। प्रदेश मंत्रिमंडल में इस समय तीन पद खाली हैं, लेकिन इनमें से दो ही पद भरे जाने की संभावना है। ये दोनों पद कांगड़ा और हमीरपुर संसदीय क्षेत्र के हिस्से आएँगे। पीएम की सभी गारंटियाँ पक्की, जयराम का दावा, समय पर पूरी होगी विकसित भारत संकल्प यात्रा। हिमाचल न्यूज़ पीडब्ल्यूडी में अब 10 दिन में होते हैं टेंडर, 20 दिन में जारी हो रहा अवार्ड लेटर। हिमाचल को जल्द मिलेंगे नए मंत्री, केंद्रीय हाईकमान से मंजूरी मिलते ही होगा मंत्रिमंडल विस्तार। जेवाईआईटी के सभी पोस्ट कोड की जाँच पूरी, स्टेट फोरेंसिक लैब ने छह रिपोर्ट्स जाँच एजेंसी को भेजी। पेपर लीक मामले में स्टेट फोरेंसिक लैब ने छह रिपोर्ट्स जाँच एजेंसी को भेजी। धर्मशाला और मंडी लैब में पेपर लीक मामले से जुड़ी सभी इन्वेस्टिगेशन पूरी। एचपीपीएससी ने जारी की कंडक्टर भर्ती स्क्रीनिंग टेस्ट की तारीख, इस दिन होगी परीक्षा। तो 10 दिसंबर को जो है रविवार के दिन कंडक्टर भर्ती परीक्षा जो है होने वाली है। तो दोस्तों ये थी आज 1 दिसंबर 2023 की हिमाचल प्रदेश की आज की सभी ताज़ा खबरें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।